विवेक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको बताऊंगा कि बिहार में जो जाति आवास आय प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनना स्टार्ट हुआ है उसे आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे एंड उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है। मैं आपको ये नहीं दिखाने वाला हूँ कि उसे अप्लाई कैसे किया जाता है, क्योंकि अप्लाई कैसे किया जाता है उसके लिए बहुत सारे वीडियोज़ ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि मैं ही उस तरह का कोई वीडियो बनाऊँ जिसमें आपको पूरा प्रोसेस में बताऊँ रजिस्ट्रेशन से लेकर अप्लाई करने तक का, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए, और मैं दिखाता हूं कि मैंने जो अपना Caste सर्टिफिकेट बनाया था, ऑनलाइन अप्लाई किया था, उसको मैंने डाउनलोड कैसे किया एंड उसका प्रोसेस कैसे हुआ था। तो आप देख सकते हैं ये सर्विस प्लस बिहार मैंने सर्च किया, तो जो सबसे पहला लिंक है service online dot Bihar dot G O V dot in, वो आपके सामने आ जाएगा। अब इस पर आपको क्या करना है कि आर टी पी एस one जो है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा स्लो चलता है वेबसाइट, ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा इसमें। उसके बाद आपको लॉगिन पे जाना है। लॉगिन पे जैसे ही जाएंगे आप तो यहाँ पे आपको लॉगिन के लिए आगे बढ़े पे क्लिक करना है, और इस पे जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पे आपसे यूज़र आईडी एंड पासवर्ड मांगा जाएगा। तो चलिए मैं अपना यूज़र आईडी डाल देता हूँ। ये मैं, और सबसे अच्छी बात है कि आपका विद इन अ टाइम बन रहा है, यानी कि कोई आपको लेट लतीफ़ा वाला लफड़ा नहीं है इसमें, ये बिल्कुल एकदम टाइमली आपका बन के आ जा रहा है। और दूसरी बात, डिजिटल सिग्नेचर अवेलेबल है सीओ का, जो ब्लॉक में सीओ बैठते हैं उनका डिजिटल सिग्नेचर अवेलेबल है, तो इस वजह से कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। ओके, अब यहाँ पे मैं पासवर्ड एंटर कर दे रहा हूँ अपना। और ये आपका हर एक जगह वैलिड भी होगा, ऐसा नहीं है कि आपका वैलिड नहीं होगा। ये जहाँ भी आप इसे यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं, ये प्रॉपरली आपका वैलिड है डॉक्यूमेंट। ओके, अब मैं इसे लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपका पोर्टल खुल जाएगा। पोर्टल खुलने के बाद जिस तरह से आपने यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा, इधर आपका प्रोफाइल सेक्शन दिखेगा, यहाँ आप अपने प्रोफाइल को मैनेज कर सकते हैं और यहाँ से आप कोई भी सर्विसेज अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ अप्लाई नहीं कर रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है एंड मेरा ऑन टाइम सर्टिफिकेट बन चुका है, तो मैं वो उसे आपको दिखाने वाला हूँ। अब यहाँ आपको जाना है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे। ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर आपको आपके पास रेफरेंस नंबर है तो आप रेफरेंस नंबर से डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं, बट अगर आपके पास रेफरेंस नंबर नहीं है तो आप यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं एक तरह से सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, because मुझे रेफरेंस नंबर याद नहीं है, फिर मुझे वो मेल वेल पे खोजना पड़ेगा या मैसेज पे खोजना पड़ेगा। आप देख सकते हैं issuance of caste certificate at CO level, submission date मैंने बारह तारीख को अप्लाई किया था, ड्यू डेट था मेरा चौबीस तारीख को, यानी कि बारह दिसंबर को मैंने अप्लाई किया था Caste सर्टिफिकेट, और ये मेरा बन के आ जाना चाहिए था चौबीस दिसंबर तक। तो आज आप देख सकते हैं चौबीस दिसंबर है, बट ये सर्टिफिकेट मेरा दो दिन पहले बन चुका है। आप देख सकते हैं करंट स्टेटस में डिलीवर्ड दिखा रहा है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसे डाउनलोड कैसे करेंगे एंड इसका जो बैकग्राउंड बैकएंड में प्रोसेस हुआ वो कैसे कैसे हुआ, किस किस लेवल पे इसका अप्रूवल हुआ, वो चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ डिलीवर्ड पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपका स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन खुल जाएगा। स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन में आप देख सकते हैं नेम ऑफ द सर्विस है, अप्लाइड बाय यानी किसने अप्लाइड किया, तो मैंने अप्लाई किया था। एप्लीकेशन का ड्यू डेट क्या था यानी सर्विस का डेट क्या था, चौबीस दिसंबर था।
अब यहाँ पे क्या है, देख सकते हैं आप, सबसे पहला प्रोसेस जो हुआ वो मैंने एप्लीकेशन को सबमिट किया था। आप यहाँ फॉर्म डिटेल पे जो व्यू का ऑप्शन है क्लिक करके अपना फॉर्म का डिटेल एक बार पूरा चेक कर सकते हैं। और अगर आपको एक्नॉलेजमेंट यानी कि रिसीविंग चाहिए, रसीद चाहिए, तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट एंड एप्लीकेशन फॉर्म है, इस पर आप क्लिक करके रसीद जनरेट कर सकते हैं। तो ये मेरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट डे यानी दो या तीन दिन के बाद ये सॉरी ये इमीडिएटली उसी दिन प्रिंट ऑनलाइन फॉर्म डिटेल्स का ऑप्शन आ गया था, यानी इसे मैं प्रिंट कर सकता था। और दूसरी बात, ये डॉक्यूमेंट्स आपको कहीं ले जाके जमा नहीं करना है, ना ही किसी ब्लॉक में जमा करना है, ना ही और कहीं, ये सिर्फ आपको सिंपली अप्लाई कर देना है। उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन होता है, field verification for general application, but इस केस में कोई फील्ड वेरिफिकेशन के लिए मेरे घर पे नहीं आया था। रीज़न क्या था कि मैंने अपने आधार को ऑथेंटिकेट किया था, यानी कि मेरे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है, और अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो वो ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाता है। इन केस आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है नहीं है तो आप बिना ओटीपी के Caste सर्टिफिकेट या इनकम सर्टिफिकेट अप्लाई करेंगे, और उस सिचुएशन में हो सकता है कि आपके घर पे कोई फील्ड वेरिफिकेशन के लिए आए या फिर आपको बुलाया जाए कहीं लोकल मुखिया के द्वारा या वार्ड के द्वारा, ठीक है, जिनको भी ये अथॉरिटी दी जाएगी वो आपको हो सकता है बुलाएंगे। उसके बाद फोर्थ लेवल जो है अप्रूवल ऑफ जनरल एप्लीकेशन, यहाँ पे आपका फाइल जो सर्टिफिकेट है उसका अप्रूवल हो जाता है फाइनल, और यहाँ से आप Caste सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं Caste सर्टिफिकेट लिखा हुआ है, मैं इसे डाउनलोड करके दिखाता हूँ आपको। ये देख सकते हैं बी सी सी ओ डाउनलोड हो रहा है, मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड होने के बाद ये ओपन होगा तो मैं आपको ओपन करके भी दिखाता हूँ सर्टिफिकेट प्रॉपरली। ओके, मैं डाउनलोड सेक्शन में जाता हूँ, ये देखिए ये मेरा सर्टिफिकेट है, इसे मैं पीडीएफ व्यूअर में खोलता हूँ। खोलने के बाद आप देख सकते हैं बिहार सरकार, गवर्नमेंट ऑफ बिहार, जिला डिस्ट्रिक्ट बांका अनुमंडल, सब डिवीजन बांका अंचल, इस तरह से आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा। दिनांक देख सकते हैं बाईस तारीख को मेरा सर्टिफिकेट रेडी हो गया था, यानी कि बारह को मैंने अप्लाई किया था, विद इन टेन डेज मेरा सर्टिफिकेट कंप्लीट हो गया। उसके बाद ये प्रॉपर सर्टिफिकेट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो अंचलाधिकारी हैं यानी सर्कल ऑफिसर है ब्लॉक के, उनका डिजिटल साइन है। मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ, आप देख सकते हैं digitally signed by Prashant Shandilya, date है बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस, एक बज के बयालीस मिनट पे, ठीक है। तो ये उनका डिजिटल साइन है, इस वजह से ये हर एक जगह वैलिड होगा, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस जो क्यू आर कोड है इसके थ्रू आप स्कैन करके इसकी जेन्युइनिटी चेक कर सकते हैं कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट है या नहीं है। उसके अलावा आप वैलिडिटी देख सकते हैं, कोई समय सीमा नहीं, तो Caste सर्टिफिकेट का कोई वैलिडिटी नहीं, ये आपका लाइफ टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं इसे, ठीक है। आपका इनकम सर्टिफिकेट के लिए वैलिडिटी होता है एंड Residence सर्टिफिकेट के लिए वैलिडिटी होता है, तो वो आपको एक प्रॉपर टाइमलाइन के बाद बनवाना पड़ता है, ठीक है। तो इस तरह से आप सर्टिफिकेट देख सकते हैं। और इनफैक्ट ये मैं यहाँ से तो डाउनलोड कर ही पा रहा हूँ, आपके मेल पे भी आ जाएगा। जो मेल आप रजिस्टर करेंगे यानी सर्विस पोर्टल पे आप डालेंगे, उस मेल आईडी पे आपको मेल भी आ जाएगा सर्टिफिकेट का। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा एंड अच्छा अच्छा लगा होगा। इसके अलावा अगर कुछ डाउट है और इनफैक्ट अगर आप चाहते हैं कि कैसे इसे अप्लाई करें, क्या प्रोसेस है ओटीपी के साथ या बिना ओटीपी के बिना, तो उसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा प्रॉपर। तो आप वहां से देख के समझ सकते हैं पूरा प्रोसेस। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।